तो फाइनली ढूंढ ही लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा 10 और समकालीन भारत 2 पाठ 1 संसाधन एवं विकास। ये है आपके पाठ का नाम और इस एनसीईआरटी की बुक का है। इसके प्रश्न उत्तर करेंगे हम इस पाठ के, और इसके साथ साथ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. और हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो Question Answer है ये आपको पीडीएफ में या फिर रिटर्न में बोल सकते हो, वो मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आप चेक कर लेना। तो चलो देखते हैं अभी इन क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन आ रहा है, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? अब देखो, बोर्ड पे मैं नहीं लिख पाऊंगा, बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं। सो आप चाहो तो बुक खोल लो साथ के साथ में और समझा दूंगा मैं क्वेश्चंस आपको। तो पहला क्वेश्चन है, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? लौह अयस्क क्या होता है? कच्चा लोहा बोल रहे बोल रहे हैं ये लोग। तो ये किस प्रकार का है? नवीकरण योग्य, प्रवाह, जैव, अनवीकरण योग्य। देखो, नवीकरण योग्य तो होगा नहीं क्योंकि इसको दोबारा बनाया नहीं जा सकता। मतलब जैसे कोयला पेट्रोल बना, लोहा बना, तो ये दोबारा हम अपने पास से नहीं बना सकते, तो नवीकरण योग्य तो बिल्कुल नहीं होगा। पर वह ये बहता तो है नहीं, जैव जिंदा ये है नहीं, तो बचा क्या? अनवीकरण योग्य, इसको हम दोबारा बना नहीं सकते। ठीक है, तो अनवीकरण योग्य हो गया इसका ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आता है, ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? ज्वार, ज्वार भाटा जो आती है, समंदर की जो लहरें होती हैं उनके बारे में बात हो रही है। तो जो ज्वार होती है, ज्वारीय ऊर्जा होती है, वो किस प्रकार का संसाधन है वो हमसे पूछ रहे हैं। एक है पुनः पूर्ति योग्य, मतलब दोबारा से उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, एक है अजैव, मानवकृत, अचक्रीय, मतलब एक है अचक्रीय, मानवकृत। देखो मानव ने कुछ नहीं किया इसमें, लेकिन जो लहरें हैं वो बनती रहती है, बनती रहती है, मतलब कि पुनः पूर्ति योग्य, ये वाला ऑप्शन इसका सही रहेगा। मतलब ये इसको जो है ना, इसका दूसरा नाम पता क्या है? ये है नवीकरण योग्य, यानी कि नवीकरणीय संसाधन, उसी का दूसरा नाम है ये पुनः पूर्ति योग्य। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है? ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया भी था, इसका ऑप्शन कि जब चैप्टर का आया था उसी टाइम पे समझाया था मैंने कि पंजाब में जो है ना अधिक सिंचाई करने की वजह से मिट्टी खराब हो रही है, भूमि का निम्नीकरण हो रहा है। तो यही तो पूछ रहे हैं, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का क्या कारण है? क्या कारण है? अधिक सिंचाई। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस प्रांत में सीढ़ीदार खेती की जाती है? कहाँ पे? पहाड़ों पे होती है। अब पहाड़ ढूंढते कहाँ पे है? पंजाब में पहाड़ है? नहीं है।
उत्तर प्रदेश के मैदान, उत्तर प्रदेश के मैदान, मैदान बोल रहे हैं, पहाड़ नहीं है ना, मतलब पहाड़ है उत्तर प्रदेश में लेकिन मैदानी इलाका बोल रहे हैं उत्तर प्रदेश का। हरियाणा, हरियाणा में तो है ही नहीं। उत्तरांचल, उत्तरांचल पहाड़ी इलाकों में, तो यहीं पे सीढ़ीदार खेती की जाती है। कहाँ पे? उत्तरांचल में। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस पर, किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है? मैंने आपको बताया था ना, गुजरात में, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में। अब देखते हैं क्या दे रखा है इन्होंने। जम्मू कश्मीर, राजस्थान बिल्कुल भी नहीं भाई साहब। गुजरात, ओ गुजरात में है, गुजरात में है। झारखंड, झारखंड में भी नहीं, झारखंड में लाल मिट्टी पाई जाती है, राजस्थान में मरुस्थली मिट्टी पाई जाती है, और जम्मू कश्मीर के अंदर पता ही है आपको मिट्टी मतलब वन वाली मिट्टी पाई जाती है वहाँ पे, क्योंकि जंगल ही है वहाँ पे और है ही क्या। तो ये ऑप्शन क्या रहेगा? गुजरात, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभी आ रहे हैं तीस शब्दों में आपका को जो है जवाब देना है इनका। पहला प्रश्न है, तीन राज्यों के नाम बताइए। कौन से तीन राज्य पूछ देखते हैं जहां काली मिट्टी पाई जाती है। कहाँ पे? गुजरात में, महाराष्ट्र में, कर्नाटका में, ठीक है। अब पूछ रहे हैं आगे, इस पर मुख्य रूप से कौन सी फसल उगाई जाती है? कौन सी उगाई जाती है? कपास की। काली मिट्टी में कौन सी उगती है? कपास की। तो यही था, बस इतना सा बताना था आपको। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पूर्वी तट, पूर्वी तट कौन सा हो गया? इधर वाला तट, ठीक है, नक्शे के हिसाब से इधर वाला जो तट होता है वो पूर्वी तट है। उसके जो डेल्टा है, सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा, वहां पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? ठीक है, कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी। मैंने बताया तो था डेल्टा के अंदर कौन सी मिट्टी पाती पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। अब पूछ रहे हैं आगे, इस प्रकार की मिट्टी की तीन विशेषताएं बताइए। जलोढ़ मिट्टी खेती के लिए बहुत अच्छी होती है, इसके अंदर फास्फोरस, चूना, ठीक है, ये सारी चीजें पाई जाती हैं। उसके अलावा इस मिट्टी के अंदर रेत, सिल्ट और मृतकों के विभिन्न अनुपात भी पाए जाते हैं, मतलब कि कचरा वचरा भी आता रहता है इनमें। ये और बोल सकते, और अगर आप और भी पॉइंट्स ऐड करना चाहो तो इसके अंदर खेती जो है गन्ने की, दालों और जो है उसके अलावा क्या था, गेहूं की खेती की जाती है इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकथाम के लिए कदम के लिए क्या कदम उठाने चाहिए? पहाड़ी इलाकों में एक तो देखो खेती कर रहे हैं पहाड़ों में तो सीढ़ीदार खेती ही करनी चाहिए। उसके अलावा जो पौधे उगाने का तरीका है वो भी सही होना चाहिए। अगर तरीका गलत हुआ तो मिट्टी जो है बहुत जल्दी कट जाएगी, बह जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी पड़ती हैं। अगला आता है, अगला क्वेश्चन है, जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं? कुछ उदाहरण भी दीजिए। जैव संसाधन, जैव मतलब जिंदा, वो संसाधन जो जिंदा वस्तुओं के बने हैं उन्हें बोलते हैं जैव संसाधन। उदाहरण के लिए मनुष्य, पेड़ पौधे, जीव जंतु, ठीक है, वो सारे। उसके अलावा अजैव के अंदर वो संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं के बने हुए हैं वो अजैव संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए पता ही आपको बहुत सारी चीजें हैं, जल, धातु, सूर्य की ऊर्जा, हवा की ऊर्जा, सब कुछ, ठीक है।
चलो अगला क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन, ये 120 शब्दों में बताना, मतलब पांच मार्क्स वाले टाइप के क्वेश्चन है। तो भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन कीजिए। भूमि उपयोग प्रारूप मतलब हमें पता था ना कि कितने प्रतिशत हिस्से पे क्या होता है, वो बताना हमको। तो क्या है होता है, तो भूमि कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो रही है, जंगलों के रूप में, उसके अलावा चरागाहों के रूप में, परती भूमि के रूप में, बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल होती है। और ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में आपको करा भी दी थी। अब देखते हैं आगे क्या पूछ रहे हैं ये। तो ये पूछ रहे हैं वर्ष 1960-61 के से वर्ष के सॉरी वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है? मतलब 1960 से अब 2020 आ चुका है, अब तक वहां पे मतलब दुनिया के अंदर जो है जंगलों की तादाद, वनों की तादाद नहीं बढ़ी, ऐसा मतलब क्या कारण बताइए हमें कारण। तो कारण क्या है कि हम लोग जो है फैक्ट्रियां लगा रहे हैं, आगे जमीन चाहिए, जनसंख्या बढ़ रही है, तो यही वो कारण है जिसकी वजह से जंगलों की वृद्धि नहीं हो पा रही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपभोग कैसे हुआ है? मतलब कि जो तरक्की हुई है हमारी, संसाधन हमारे पास आए हुए हैं, उनको प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, तो टेक्नोलॉजी और आर्थिक स्थिति वो बढ़ जाने से, मतलब पैसा आ जाने से, तो संसाधनों का अधिक उपभोग, अधिक प्रयोग कैसे किया है, कैसे हुआ है। तो क्या होता है, अब हमारे पास अमीर है तो हम सोचेंगे यार टीवी भी ले आए, फ्रिज भी ले आए, ये भी ले आए, वो भी ले आए, होता है ना जब पैसा आता है हाथ में, तो इसी वजह से उपयोग बढ़ा है संसाधनों का। ठीक है, यही वो कारण से। तो यहाँ पे इन्होंने क्या लिख रखा है, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध ऐसी वस्तुएं जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रयुक्त की जाती है और जिसे बचा बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन है। पता ना क्या चाहते हैं ये। देखो नॉर्मल सी बात तो यही थी कि हमें जो है हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमारी ज़रूरतें बढ़ी हैं आज के समय में, यही वो कारण है जिसकी वजह से जो है संसाधनों की खपत भी बढ़ी है। हम चाहते हैं मतलब गाड़ी चलानी है, मतलब सरकारी बस में नहीं जाएंगे, हम अपनी अपनी गाड़ी लेके जाएंगे, तो वो क्या, वो संसाधनों की खपत ही तो बढ़ रही है वहाँ पे, तो वो चीज़ है, वही चीज़ आप यहाँ पे डिस्क्राइब कर सकते हो। और कुछ एक पॉइंट आप अपने पास से सोच के भी बना सकते हो, कोई ऐसा नहीं है। अब बात करते हैं, देखो प्रश्न उत्तर हो गए, बात करते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। तो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर इस पाठ में से आपके जो प्रश्न उत्तर है महत्वपूर्ण वो है, एक तो आपकी मृदा, मृदा के प्रकार जो है उनमें काली मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी, दो मिट्टी है, काली मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, ये दो मिट्टी को अच्छे से तैयार कर लेना क्योंकि इसमें से ही क्वेश्चन आता है मोस्ट ऑफ the cases. उसके अलावा पंजाब में जो है अधिक सिंचाई की वजह से मृदा का अब पर क्या हुआ था, मिट्टी जो है निम्नीकरण हुआ, मिट्टी का खराब हो गई मिट्टी, तो ये वाला पॉइंट भी याद रख लेना, एक ही लाइन है, ज्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। उसके अलावा शुरुआत वाला जो पोर्शन था हमारा बिल्कुल शुरुआत में, तो यहाँ पे संसाधनों के प्रकार देख रहे थे हम, तो जैव, अजैव, नवीकरण योग्य, अनवीकरण योग्य, ठीक है। तो ये चार टाइप, ये मतलब आगे भी बहुत सारे, लेकिन ये चार जरूर से कर लेना, इनमें से एक ना एक आ जाता है, ठीक है। दो भी आ जाते हैं, अजैव संसाधन और जैव क्या होते हैं, नवीकरण और अनवीकरणीय क्या होते हैं, इनमें से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है। या फिर उनमें से नहीं आता है तो मृदा वाले में से आएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन तो आएगा इस चैप्टर में से, याद रखना इस चीज को। मिट्टी में जलोढ़ मिट्टी और काली मिट्टी, ठीक है, ये दो चार दो चार क्वेश्चन है बस, ज़्यादा नहीं है। तो ये वाले पॉइंट्स याद रख लेना और इन्हीं में से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर आप हरियाणा बोर्ड से हो तो मैंने महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की वीडियो अलग से बना रखी है, उनको जाके आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। इसके बाकी चैप्टर्स भी आपको वहीं पे मिल जाएंगे, तो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी, वो अगर आप हरियाणा बोर्ड से हो तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल जाएगी। 90% क्वेश्चंस आपको उन्हीं क्वेश्चंस में से देखने को आपके एग्जाम्स में मिल सकते हैं। तो देख लेना यार, अगर आप हरियाणा बोर्ड से हो तो, HBSE से हो तो। तो वीडियो करते हैं ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट्स की videos, Hindi medium, English medium दोनों में होने वाली है। तो यार इंतजार किस बात का, इस तरह में सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी आएगी उसको दबा देना, ताकि कोई भी अपडेट आपसे आपके सब्जेक्ट टॉपिक से रिलेटेड छूटने ना पाए।